नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। एक बार आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJAGHARSANSAR में। दोस्तों, कई महिलाओं को जब Pregnancy conceive करने की कोशिश करती हैं और काफ़ी जल्दी चाहती हैं कि प्रेग्नेंट हो जाएं, तो वो छोटी-छोटी सी बातों को इस तरह से सीरियसली लेती हैं, जिनमें से एक सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात ये भी होती है कि आपको रिलेशन के बाद, यानी जब आप Pregnancy conceive करने के लिए ट्राई कर रही हैं, अपने पति से संबंध बना रही हैं, तो उसके बाद किस तरह से आपको सोना है, कैसे आपको लेटना है और किस पोजीशन में, ताकि आपको जल्दी से जल्दी Pregnancy conceive हो जाए। बात करें उन महिलाओं की जिनको Pregnancy conceive होने में दिक्कत हो रही है, काफ़ी महीनों से या सालों से प्रयास कर रही हैं, तो उनके लिए तो ये छोटी सी बात भी बहुत बड़ी हो सकती है, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप संबंध बनाएं और सही तरह से सो जाएं, यानी लेटे रहें, तो फिर आपको Pregnancy conceive होने में बहुत आसानी हो जाएगी। इसका साइंटिफिक कारण ये है फ्रेंड्स कि अगर आप ठीक तरह से लेटने का जो पोजीशन है वो ट्राई कर लेती हैं, तो आपके हस्बैंड का जो सेल होता है, स्पर्म होता है, उसको अंडे तक पहुंच करके अंडे को फोड़ करके उसके अंदर जाने का, यानी कि फर्टिलाइजेशन करने का बहुत ही अच्छा मौका मिल जाता है। और कई बार हमारी ही गलती, यानी लेटने की पोजीशन सही ना रखने की वजह से, या फिर कैसे संबंध बनाने के बाद आपको लेटना है ये ना जानने के वजह से, किन कारणों से भी Pregnancy रुकने में बहुत दिक्कत हो सकती है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, क्योंकि फ्रेंड्स जो मैं बातें आपको बताती हूँ वो बिल्कुल साइंटिफिकली सही होता है। कई सारी महिलाओं को इससे खुशखबरी मिली है। अगर आप भी माँ बनने के लिए काफ़ी ज़्यादा उत्साहित रहती हैं, बहुत ज़्यादा जल्दी आपको Pregnancy conceive करना है, तो ये वाला टिप ज़रूर इस्तेमाल करना। और हाईली रिकमेंडेड टिप्स है जो डॉक्टर्स भी कई बार आपको सजेशन में ये सारी चीज़ें भी फॉलो करने के लिए कहते हैं, अगर नेचुरली आपको बच्चा चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, होता ये है कि जब बेबी Pregnancy conceive करना होता है तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टाइम होता है महिलाओं का ovulation का टाइम। Ovulation यानी जिस समय अंडा आपके शरीर से बाहर निकलता है वो 12 से 24 घंटे के लिए ही निकलता है और उसके बाद वो ख़त्म हो जाता है, उसमें इतनी लाइफ नहीं बचती है कि वो Pregnancy conceive कर सके। तो जब आप ओवुलेट करती हैं वही समय होता है जब आप Pregnancy conceive कर सकती हैं, बाकी के दिनों में Pregnancy conceive नहीं होती है। दूसरी बात का ध्यान रखना होता है कि जब आप इंटरकोर्स करती हैं, जब आप अपने पति से संबंध बनाती हैं, तो संबंध बनाने के वक्त में सबसे हाईली एक पोजीशन की सबसे ज़्यादा सही जानकारी की ज़रूरत होती है। तो देखिए पोजीशन कौन सा बेस्ट होता है। अगर आपको Pregnancy जल्दी से जल्दी चाहिए तो आप कोशिश करिए कि आप अपनी पोजीशन इस तरह से बनाएं कि फ्रेंड्स काफ़ी डीपली पेनेट्रेशन होता हो, यानी हस्बैंड वाइफ का वो पोजीशन जिसमें काफ़ी आपके हस्बैंड का जो है वो डीपली अंग अंदर जाता हो और उसका पेनिट्रेशन काफ़ी डीप होता हो, तभी आपको प्रेगनेंसी आसानी से कंसीव होगी। अब वो पोजीशन आपके लिए जो आपके लायक है, सुटेबल, वो हो सकता है। इसी वजह से हर कपल का पोजीशन अलग-अलग हो सकता है उनके कंफर्ट जोन के अकॉर्डिंग। तो आपको ये सर्च करना है कि किस पोजीशन में सबसे डीप आपके हस्बैंड का अंग चला जाता है। इसके अलावा जब आप इस पोजीशन में रिलेशनशिप बना लेती हैं तो आपके हस्बैंड का जितना भी सेल आपके बॉडी के अंदर आता है वो करोड़ों की संख्या में होता है, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ हज़ार या 800 लगभग जो स्पर्म्स होते हैं वो हेल्दी क्वालिटी के होते हैं और जिसकी स्पीड अच्छी होती है वो आपके फिलोपियन ट्यूब के अंदर चले जाते हैं और वहाँ पे जा कर के चिपक जाते हैं। वो वेट करते हैं, अगर एग निकला हुआ है तो उसको जा कर के फर्टिलाइज करने की कोशिश करेंगे और अगर नहीं निकला है तो वो वहीं पे 72 आवर्स तक वेट करते रहते हैं। It means कि आपका ovulation से पहले का चार दिन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ovulation का एक दूसरा दिन जो होता है, एक दिन बाद का दिन, वो भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। यानी टोटल पाँच दिन आपके बहुत महत्वपूर्ण होते हैं कंसीव करने के लिए। इसलिए ovulation लगभग अगर हेल्दी पीरियड साइकिल देखें तो आपके पीरियड डेट के फर्स्ट डे से चौदहवें दिन जो होते हैं, चौदहवें दिन पे रिलीज़ होती है एग। तो आप कोशिश करिए कि चौदह दिन से पहले ही, तीन चार दिन पहले ही रिलेशन बनाना स्टार्ट करिए। अब देखिए, अगर ये सेल आपके फिलोपियन ट्यूब तक 700 से 800 की मात्रा में पहुंच जाते हैं तो फिर इनमें से भी कुछ ही बचते हैं, लगभग 300 से 400 जो आपके अंडे तक पहुंच पाते हैं और उसमें से एक जो सेल होता है जो सबसे अच्छी क्वालिटी का होता है स्पर्म, वही आपके एग को फर्टिलाइज्ड कर पाता है। तो सबसे पहले बात यह है कि आपका पोजीशन सही होना चाहिए जिसे आप खुद फाइंड कर सकती हैं। और दूसरी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात ये होती है कि आपके सेल की कैपेसिटी कैसी है। अगर वो बहुत अच्छी है तो फिर वो एक को जाएगी और फर्टिलाइज्ड कर पाएगी। और ये कितने टाइम में हो जाता है आपके रिलेशन के दौरान, तो देखिए रिलेशन बनाने के जस्ट थ्री टू फोर मिनट का ही टाइम लगता है, इतना स्पीड होता है इस सेल के अंदर, स्पर्म के अंदर। लेकिन जब आपका इंटरकोर्स होता है, जब आप हस्बैंड के संपर्क में आती हैं, तब कई सारे ऐसे फ्लूइड होते हैं जो इस स्पर्म के साथ में आपके निचले अंगों में जाते हैं। और ये फ्लूइड जो होता है इसमें कई सारे ऐसे बैक्टीरिया भी होते हैं, टिश्यू होता है, म्यूकस होता है और भी ऐसे कुछ ग्लैंड्स होते हैं जिनकी कोई कार्य नहीं होती है आपके शरीर में जाने के बाद, तो ये फिर बाहर चले जाते हैं। आप पानी की तरह चिपचिपा द्रव्य देखती हैं ना, वो वही होता है, इसका कोई काम नहीं होता है। अब जो सेल होते हैं उसको एक स्पीड देने के लिए आपके जो मसल्स होते हैं, निचले अंगों के जो मसल्स हैं आपके, वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और उस सेल को ऊपर की ओर पहुंचाने का काम फिलोपियन ट्यूब में करते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको Pregnancy जल्दी से जल्दी कंसीव करना है तो इस स्पीड को और अच्छा मेंटेन रखने के लिए, बढ़ाने के लिए लगभग 15 मिनट तक लेटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 15 मिनट तक या फिर आधे घंटे तक ही लेटना है, उसके बाद आपको लेटे नहीं रहना है। उसके बाद वॉशरूम जाना है और आपको अच्छे से अपने निचले अंगों की सफाई करनी है साफ सुथरे पानी, स्वच्छ पानी से। इस समय किसी भी तरह का कोई केमिकल वाला प्रोडक्ट आपको यूज़ नहीं करना है वॉश करने के लिए। ध्यान में रखिए कि अगर आप वॉश कर लेती हैं, बहुत सारी महिलाओं को लगता है कि हम तीन से चार मिनट के अंदर ही उठ के चले जाएंगे, वॉशरूम वॉश कर लेंगे, जिनको बेबी नहीं चाहिए, तो देखिए ये गलत फहमी है। कितने सेकंड्स में, कितने मिनटों में आपकी स्पीड पे डिपेंड करता है हस्बैंड के सेल के। तो अगर जिनको Pregnancy कंसीव नहीं करना है वो सोचती हैं कि फटाफट से उठेंगे, वॉशरूम जाएंगे, वॉश कर लेंगे तो प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगे, तो ऐसा भी नहीं है। मेडिकल रिसोर्सेज बताती हैं कि अगर स्पीड बहुत अच्छी है तो वो कुछ सेकंड्स में भी आपके एग तक पहुंच जाती है। इसका मतलब ये है कि सही टाइम में रिलेशन अगर आपने बनाया तो Pregnancy के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, 99% तक रहते हैं। तो अब आपने दो से तीन चीज़ें जान ली कि आपको लेटना कैसे है, आपको संबंध बनाते समय किन पोजीशंस का ध्यान रखना है, और तीसरी बात आपने समझ लिया कि आपको कितनी देर तक लेटना है और किस समय आपको वॉशरूम जाना है। ठीक है, अगर ये तीनों चीज़ें आपने फॉलो कर ली रिलेशन के बाद में तो Pregnancy कंसीव करना बहुत आसान हो जाएगा। और ये सारी प्राकृतिक चीज़ें ऐसी बातें हैं फ्रेंड्स जो सीरियसली आपको कोई कोई ही सजेस्ट कर पाएगा।
ये कुछ ऐसे हैं।
बहुत आपने एडवांस ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर सेलेक्ट किया है तो वो इस तरह की नेचुरल चीज़ों को भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान से समझते हैं और आपको भी उन सारी चीज़ों को के बारे में बताते हैं, ताकि आप अपनी लाइफ स्टाइल अच्छी करिए, रिलेशनशिप में किस तरह से तालमेल बैठाना है आप समझ पाइए, और इस तरह से रिलेशन बना के कई सारी महिलाओं को पॉजिटिव रिजल्ट भी मिल जाता है विद इन अ वन मंथ के अंदर। तो एक भी महीना आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है एक नाजुक टाइम होता है। अगर Pregnancy काफ़ी लंबे समय से ट्राई कर रही हैं, हर महीना आपके लिए कीमती होता है, तो क्यों ना इस महीने ये सारे टिप्स को फॉलो किया जाए और इससे आपको बेस्ट रिजल्ट मिल जाएगा। तो इससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती है आपके लिए। तो ट्रस्ट मी, इन सारे ही टिप्स पे भरोसा करते हुए इनको फॉलो भी करिएगा हर बार रिलेशनशिप के बाद। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो, आपको बहुत जल्दी आपके मनचाही संतान प्राप्त हो जाए। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक भी कर दीजिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। और अगर आपके आस पड़ोस में, आपके फैमिली और फ्रेंड सर्कल्स में किसी को भी बच्चा नहीं हो रहा है, इनफर्टिलिटी अगर उनको है और काफ़ी महीनों से प्रयास कर रहे हैं, तो इस वीडियो को शेयर भी करें। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आप काफ़ी ज़्यादा खुश रहेंगी, तनाव मुक्त रहेंगी और आपको बहुत जल्दी सुनी गोद भर जाएगी माता रानी की कृपा से। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में जल्दी एक नए और इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल आपके लिए टिप्स के साथ। Thank you so much.